Hey guys, welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, reasoning के जो अपन ने क्वेश्चन आंसर की सीरीज शुरू कर रखी थी उसको अपन कंटिन्यू करते हैं। कई बार आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि शब्दों की तार्किक व्यवस्था यानी कि concept of logical arrangement of words, इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। कुछ शब्द दिए जाते हैं और उनका अरेंजमेंट करना आपको होता है कि पहले कौन सा शब्द आएगा, उसके बाद में कौन सा शब्द आएगा। तो देखिए आज का सेशन अपन शुरू करते हैं। कुछ शब्द आपको दे रखे हैं, पढ़ना, रचना करना, लिखना और छापना। इनका अरेंजमेंट करके बताना है कि पहले नंबर पर कौन सा आएगा, दूसरे नंबर पर कौन सा आएगा, तीसरे नंबर पर कौन सा आएगा। इस तरीके से पढ़ना, रचना करना, लिखना और छापना। देखिए ये जो प्रोसेस होती है इसमें सबसे पहले कोई भी चीज़ को अपन क्या करते हैं, लिखते हैं। उसके बाद में क्या करते हैं, रचना करते हैं। उसके बाद में उसको अपन छापते हैं और छापने के बाद में अपन उसको पढ़ते हैं। तो ये प्रोसेस चलती है, लिखना, रचना करना, छापना और पढ़ना। तो लिखना आपको थर्ड में दे रखा है, देखो तीसरा आपको इसमें और इसमें दे रखा है, इसमें दो और एक है तो ये तो कैंसिल हो गया। उसके बाद में रचना करना, तो रचना दो नंबर पर, दो नंबर आपको चौथे में दे रखा है, इसलिए ये इसका आंसर हो जाएगा तीन दो चार एक। और वैसे भी अगर आप देखें तो देखो तीन और तीन दो में सेम दे रखा है, तो आपको कभी भी एग्जाम में ऑप्शन कुछ इस तरीके से दिए हुए हों कि दो या तीन, तीन ऑप्शन ऐसे हों जिसमें स्टार्टिंग एक ही लेटर से हो रही है, तो 99% चांसेस बनते हैं कि उन तीनों में से ही आंसर होगा। जो कि आपको अलग दे रखा है ना, वो तो बिल्कुल भी आंसर नहीं होगा। तो ये कुछ क्वेश्चन करने की ट्रिक्स होती हैं। ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। निम्न शब्दों की तार्किक क्रम में इनको व्यवस्थित करना है: आवेदन, चयन, परीक्षा, साक्षात्कार और विज्ञापन। देखिए चारों ऑप्शन आपको दिखा देता हूँ। आवेदन, चयन, परीक्षा, साक्षात्कार और विज्ञापन। देखो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पर क्या होता है, सबसे पहले किसी भी भर्ती का क्या निकलता है, विज्ञापन निकलता है। अरे बोलता है ना अपन की REET की भर्ती है उसकी विज्ञप्ति अभी तक जारी नहीं हुई है, तो सबसे पहले क्या होता है कि उसका विज्ञापन निकलता है। उसके बाद में क्या होता है, उसके आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। विज्ञापन निकलने के बाद में उसके आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। आवेदन आमंत्रित करने के बाद में छात्र स्टडी करते हैं, किसके लिए, परीक्षा देने के लिए। तो आवेदन आमंत्रित करने के बाद में उसकी परीक्षा ली जाती है। परीक्षा होने के बाद में एक और चरण पार करना पड़ता है, उसका नाम है साक्षात्कार। परीक्षा के बाद में साक्षात्कार होता है और अंतिम जो आपकी नौकरी लगने के लिए होता है वो कौन सा होता है, चयन होता है। तो विज्ञापन, आवेदन, परीक्षा, साक्षात्कार और चयन, इस तरीके से इसका अरेंजमेंट होगा। और ये देख लो आप कौन से में है, विज्ञापन, उसके बाद में आवेदन, उसके बाद में परीक्षा, बाद में साक्षात्कार और बाद में चयन। तो ये हो जाएगा पाँच एक तीन चार दो, पाँच एक तीन चार दो आपको सेकंड ऑप्शन में दे रखा है।
निम्न शब्दों को अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करना है। परिवार, समुदाय, सदस्य, समाज और देश, इनको बताना है आपको। परिवार, समुदाय, सदस्य, समाज और देश, इनमें बताओ कि पहले कौन से आएगा। देखो आप परिवार में रहते हैं तो परिवार किससे मिलकर बनता है? सदस्य से मिलकर बनता है। सदस्य से मिलकर क्या बनता है? परिवार बनता है। और परिवारों से मिलकर क्या बनता है? समुदाय बनता है। अरे एक कम्युनिटी बनती है ना परिवार से मिलकर, और समुदाय से मिलकर क्या बनता है? समाज बनता है। ठीक है, और सबसे बड़ी जो इकाई होती है इसमें वो कौन सी होती है? देश होता है। यानी कि सदस्य, परिवार, समुदाय, समाज और देश। तो ये देख लो आपको कौन से में दे रखा है, तीन एक दो चार पाँच, तीन एक दो चार पाँच ऑप्शन फर्स्ट में ही दे रखा है, ये इसका आंसर हो जाएगा। फिर देखो निम्न शब्दों को अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करना है। आंध्र प्रदेश, ब्रह्मांड, तिरुपति, संसार या भारत। आंध्र प्रदेश, ब्रह्मांड, तिरुपति, संसार, भारत। इस बार आपको जगहों के नाम दे रखे हैं। देखो तिरुपति क्या है? एक शहर का नाम है। तिरुपति क्या है? शहर का नाम है। तिरुपति शहर कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है। तो दो नंबर पर क्या हो जाएगा? आंध्र प्रदेश हो जाएगा। अब आपको पता है आंध्र प्रदेश क्या एक राज्य है। कौन से देश का राज्य है? भारत का राज्य है। भारत क्या एक कंट्री है और वो कंट्री संसार में स्थित है। अब संसार जो पूरा है वो ब्रह्मांड का हिस्सा है, है ना। तो ये यहाँ पर क्या आ जाएगा? ब्रह्मांड। यानी कि तिरुपति शहर, उसके बाद में आंध्र प्रदेश, उसके बाद में भारत, उसके बाद में संसार और लास्ट में क्या आ जाएगा? ब्रह्मांड आ जाएगा। तो तीन एक पाँच चार दो, तीन एक पाँच चार दो आपको तीसरे ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए ऑप्शन थर्ड इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखो सोना, लोहा, रेत, प्लेटिनम और हीरा, इनको व्यवस्थित करना है। सोना, लोहा, रेत, प्लेटिनम और हीरा। अब अगर आप यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि एक चीज़ से दूसरी चीज़ का निर्माण होता है तो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। इनको यहाँ पर कीमत के आधार पर आपको अरेंजमेंट करना है। कई बार आता है कि कम कीमत का कौन सा है, उसके बाद में ज़्यादा कीमत वाला कौन सा है, उसके बाद में उससे ज़्यादा प्राइस किसकी लगती है, तो कीमत के आधार पर आपको चयन करके बताना है। सबसे सस्ता इनमें से कौन सा होता है? देखो रेत सबसे सस्ती होती है इनमें से। उसके बाद में आपको दे रखा है लोहा, तो रेत के बाद में लोहा आ जाएगा। उसके बाद में एक नंबर पर आपको दे रखा है सोना, और उसके बाद में हीरा, और इनमें सबसे महंगा जो होता है वो कौन सा होता है? प्लेटिनम होता है। ठीक है, तो प्लेटिनम आ जाएगा। रेत, लोहा, सोना, हीरा और प्लेटिनम, ये देख लो आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है। तीन दो एक पाँच चार, तीन दो एक पाँच चार सेकंड ऑप्शन में दे रखा है, ये इसका आंसर हो जाएगा।
अब देखो ट्रिलियन, थाउजेंड, बिलियन, हंड्रेड और मिलियन, ये दे रखे हैं आपको, ट्रिलियन, थाउजेंड, बिलियन, हंड्रेड और मिलियन। संख्याएं दे रखी हैं इस बार आपको। देखो सबसे छोटी संख्या इनमें से कौन सी होती है, हंड्रेड होती है। अरे हंड्रेड ही तो होती है ना, सौ को बोलते हैं, तो ये हंड्रेड हो जाएगा। हंड्रेड आपको चार नंबर पर दे रखा है। उसके बाद में थाउजेंड यानी कि हज़ार, थाउजेंड आपको दे रखा है दो नंबर पर, चार दो, तो ये दोनों ऑप्शन तो कैंसिल हो गए, ये दोनों है चार और दो, तो हंड्रेड थाउजेंड। उसके बाद में क्या आता है, मिलियन आता है, उसके बाद में क्या आता है, बिलियन आता है, और उसके बाद में ट्रिलियन आता है। तो मिलियन आपको पाँच पर दे रखा है, तो पाँच इसमें नहीं है, पाँच इसमें दे रखा है नीचे वाले में, इसलिए ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा चार दो पाँच तीन एक। ठीक है, हंड्रेड, उसके बाद थाउजेंड, मिलियन, बिलियन और ट्रिलियन। फिर आपको अंग्रेजी के शब्द दे रखे हैं और उनका अरेंजमेंट करके बताना है कि शब्दकोश के आधार पर पहला कौन सा आएगा, उसके बाद में कौन सा आएगा। ये क्वेश्चन भी आपको कंसेप्ट और लॉजिकल अरेंजमेंट ऑफ वर्ड के टॉपिक में से ही आता है। देखो हेपेटाइटिस, कोलेरा, उसके बाद में पेप्टिडोग्लाइकेन और चिटिन। देखो इनमें सबसे पहले आपको अरेंजमेंट करना है शब्दकोश के आधार पर। देखो सी पहले आता है, एच पहले आता है, ओबियस सी बात है सी पहले आता है, पी भी बाद में आता है। तो चार और दो इनको ले लो पहले, सी एच दे रखा है, सी एच दे रखा है, उसके बाद में ओ दे रखा है, यहाँ पर आई दे रखा है। अब आई पहले आता है, ओ पहले आता है, आई पहले आता है, यानी चौथा जो है ना वो सबसे पहले आ जाएगा, उसके बाद में दूसरा आ जाएगा। तो चौथा इसमें दे रखा है और दूसरा भी बाद में इसमें दे रखा है, इसमें चार के बाद में एक दे रखा है, इसमें तो दो दे रखा है, इसमें तीन दे रखा है, मतलब ही नहीं है। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर हो जाएगा, कुछ भी नहीं करना पड़ा अपन को, केवल दो ही लेटर निकालने पड़े, तो ऑप्शन सेकंड क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। निम्न शब्दों के अनुसार आपको बताना है अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार, फिर से वही क्वेश्चन है। एपिसोड, एपिस्टल, एपिस्कोप, एपिग्राफ, इसमें बताना है वर्णमाला के अनुसार कौन सा पहले आएगा। देखो यहाँ पर ई पी दे रखा है, E P I, E P I, E P I, E P I, यहाँ तक तो सेम है। उसके बाद में इन तीनों में ई पी आई एस दे रखा है और इसमें जी दे रखा है, तो जी पहले आता है एस से, इसलिए चौथा पहले आ जाएगा। ठीक है, चौथा देखो इसमें नहीं दे रखा, इसमें भी नहीं दे रखा, इसमें और इसमें दे रखा है। अब चार के बाद देखो कौन सा आएगा, E P I S, E P I S और ई पी आई एस दे रखा है। यहाँ पर आगे ओ दे रखा है, यहाँ पर टी दे रखा है और यहाँ पर सी दे रखा है। अब ओ एस और सी में से पहले कौन सा आता है, ऑब्वियस सी बात है सी सबसे पहले आता है, तो सी आपको इसमें दे रखा है। इसका मतलब चार के बाद में तीन वाला आ जाएगा, चार के बाद में तीन वाला आपको इसमें दे रखा है, इसमें नहीं दे रखा। इसका मतलब ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एपिग्राफ आएगा, एपिस्कोप आएगा, एपिसोड आएगा, उसके बाद में एपिस्टल आएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए कुछ क्वेश्चन और अपन प्रैक्टिस कर लेते हैं वर्णमाला की। विक्ट्री, विक्ट्रियस, वैक्सीन और वैकेंसी, इनमें से आपको बताना है पहले कौन सा आएगा। देखो V I C, V I C, यहाँ पर वी ए वी ए, अब आई पहले आता है ए पहले आता है, ओबियस सी बात है ए पहले आता है, तो इन दोनों को तो एक बार भूल जाओ आप, इन दोनों पर ध्यान दो। तो V A C, V A C इसमें भी दे रखा है, इसमें आगे ए दे रखा है, इसमें फिर से सी दे रखा है, यानी चार वाला पहले आ जाएगा क्योंकि ए पहले आता है सी से, उसके बाद में तीन वाला आएगा। तो चार और तीन ये कौन से में दे रखा है, देखिए इसमें दो है, इसमें भी दो है, इसमें भी दो है, इसमें है दे रखा है चार और तीन, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। इन तीनों को आगे अपन को देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी। तो चार तीन, उसके बाद में दो आ जाएगा और उसके बाद में एक आ जाएगा, ये अरेंजमेंट बैठेगा और ऑप्शन डी क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। देखिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं अपन। ट्रेन, टॉपर, टिंगलिंग, टम्बलर और ट्रैक्शन, इनमें से आपको बताना है अरेंजमेंट करके पहले कौन सा आएगा। देखो T R T O T I T U T R, तो टी तो सब में सेम है, कंपटीशन है आर के बीच में, ओ के बीच में, आई के बीच में, यू के बीच में, इनके बीच में कंपटीशन है। अब देखो इनमें से पहला कौन सा आता है, आर आता है अठारह नंबर पर, ओ आता है पंद्रह नंबर पर, आई आता है नौ नंबर पर और यू आता है इक्कीस नंबर पर। तो आई वाला है ना वो सबसे पहले आएगा। आई किसमें दे रखा है, टिंगलिंग में दे रखा है तीसरा, तो तीसरा आपको स्टार्टिंग में किसमें दे रखा है, इसमें दे रखा है और एक इसमें दे रखा है, इस ये तो नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। तीन के बाद में दो दे रखा है, तीन के बाद में इसमें भी दो दे रखा है, इसमें आगे पाँच दे रखा है और एक दे रखा है, तो पाँच और एक को देख लो पहले कौन सा आएगा, बाकी आंसर और आपको देखने की जरूरत नहीं, आंसर आ जाएगा आपका, क्योंकि तीन दो देखो इसमें भी सेम दे रखा है, तीन दो इसमें भी दे रखा है, इसमें आगे पाँच है, इसमें एक है, तो पाँच और एक में देख लो पहले कौन सा आएगा। पाँच पर आपको ट्रैक्शन दे रखा है और इसमें आपको टी आर दे रखा है। देखो T R A, T R A बाद में पाँचवें में यहाँ पर सी दे रखा है और यहाँ पर आई दे रखा है। अब सी पहले आता है, आई बाद में आता है, इसका मतलब तीन दो पाँच एक चार, ये क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुछ और भी क्वेश्चन है यहाँ पर इंग्लिश अल्फ़ाबेट से ही, तो इसकी कंप्लीट पीडीएफ आपको Telegram Channel के ऊपर मिल जाएगी, वहाँ से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना और ख़ुद से इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेना। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो टेलीग्राम पर आप Sunil Pachar सर नाम से जो चैनल बना हुआ है वहाँ पर आप मुझे ज्वाइन कर लेना और इस पीडीएफ को डाउनलोड करके बाद में खुद से प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। Thanks for listening, as always God bless.